इलेवन थिके बाइलोजी के जितने भी विद्यार्ति का 11 अपरेल की दिन पेपर है ठीके चार तरह के पेपर बताऊंगा ठीके चार तरह के पेपर में आपका रियल पेपर फशा हुआ रहेगा एकदम औरीजिनल चीजे में आपको बता रहा हूँ जिसको भरोसा है ठीके औरिजिनल पेपर है हमारे पास लेकिन सामने नहीं बता सकते इंपी वोट की नजर से बचने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ठीके आवरत भीजियों में भ्रून्पोस होता है त्रिगुनित हैं सिरियन तंत्र पाया जाता है उपास्ति में निम्नलिकित में से कि इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता गौल जी काई में प्रकास संसलेशन क्या है अक्सिकरन अभी किरिया जेवकला प्रमुकताब बनी होती है लिपीड वा प्रोटीन की सुद्ध रक्त पाया जाता है फुसपुसी धमनी में इसके बाद मैं यहां से देखिए यह इंगलिस म कोशिकाय सईयोजी उतक में पाई जाती है फुस्प एक रुपांत्रित प्रारो है रेखित पेसी में दो निकस्ट जेड रेखाओं के बीच का जो भाग है वो सार को मियर कहलाता है कोशिका की खोज राबर्ट हुप ने 1965 में की थी पक्षियों एवं 30 रोपों का मुक्य उस होती है 206 कि इसके बाद में यहां से हमने इंग्लेश मीटियम का भर भर दिया है पहले सी ताकि हमारे इंग्लेश मीटियम वाले बच्चों को भी अच्छे नम्मर आए ठीक है यहां से देखिए सही जोड़ी पहले का मिलाना आप द्वित्यक व्रद्दी से मिलना में केंद इसका आपको तरल स्योजी उतक लगा देना है यहां से देखिए हमारे इंग्लेश मीटियम वाले बच्चे बढ़िया से लेंगे इसके बाद में देखिए एक वाक्त की उत्तर में ने पूरे भर दिये हैं आप अच्छी मेहनत करो अच्छे अंक्य प्राप्त करो यहीं से अच्छे नोट्स पर नहीं देना है ठीक है आपके पास में दो मोके और बचे है ठीक है तो बाद में अच्छे से तैयारी कर लो गया तो अच्छे नमबर आ जाएंगे यहां से देखिए कुसे नमबर सेवन है यह अभी पूरा सोलिशन दे रहा हूं पीडियेप के सहार ठी ठीक है चलिए इसके बाद में यहां से देखिए कुसे नमबर 9 है प्रोकेरियोटिक कोशिका के लक्षन कार्वो हाइड्रेट के दो कारे लिख दे हैं मियोसिस न्यूकारी विवाजन क्यों कहा जाता है इमर्सन प्रभाव किसे केते हैं यहां से कुसे नमबर 12 है कुसे नमबर 14 है एक प्रारूपिक कुस्प का नामंग की चित्र बनाना है ठीक है यहां पर देखिए कुस्चन नमबर 16 है यह सत्रा कि सी थी और सी पूर पोदों में अंतर एक गलाइक कुसित्ता क्रेप्स चक्रिम अंतर है ठीक है दो चीजे 11 किलास के बाइलोजी में आ रही है एक तो अंतर और चित्र है ठीक है दोनों में सब कुछ चिपा हुआ है ठीक है भाईया पेपर जो है जो मैंने आपको पूरे 19 कोस्चन थे और 19 कोस्चन ही यहां पर देख लिए हो गए हैं ठीक है तो यह मैंने पेपर आपको बता दिया तो यहां से बढ़िया से आप स्क्र स्क्रीन सोट आप बढ़िया से कंप्लीट करने ना इनको यह इसकी ले लिए ब्रायो भाइट को पादब जगत का उबिचर क्यों कहा जाता है ठीक है अच्छे से तैयारी करिएगा यही प्रशनूत्तर आपके आने वाले हैं ठीक है यहां से कुस्च्छ नंबर 5 है यह यह ठीक है यहां से यह अच्छी से मैनत कर लो ठीक है यहां पर जड़ में संवन बंडल का आरोई रूप में क्यों व्यश्थित होते हैं ठीक है अच्छे से कंप्लीट कर लीजेगा यही प्रशन आपके आ रहे हैं ठीक है यह कुस्च नंबर 4 है इसके बाद में यह यहां से कोशी की पुल से आपके अभी प्राई है इसके बाद में यहां से साइटो काईनिन के कोई दो प्रिपत्री जड़की या नुप्रस्त काट का नामां की चित्र है बाद अब कोशिका का नामां की चित्र बताना है दी एने और आरेने मंतर बताना है इसके बाद में देखिए यह थोड़ा सा उल्टा हो गया इसको आप फोटो को सिधा कर लेना वीडियोप में कर दिया है बच्चों ने यहां पर देखिए संदी वाला प्रस्ण है था जो सी तिरी और सी फॉर पोदों में अंतर गलाइकोसिस तता क्रेप्स चक्रेमंतर कर देना यही बिल्कुल प्रस्ण आ रहे हैं ठीक है इसके बाद में यहां से यह दिरगुत्री का जो प्रस्ण है आपका यह कुश्चे नमर 19 से और यह प्रतिवर्ति के लिए इसका अथ्वा धान ठीक है उधारन साइद बताना है तो यह मैंने आपको बाइलोजी का सेट एक पूरा सोलिसन दे दिया है ठीक है अच्छे से महनत कर लोगे तो अच्छे अंक आ जाएंगे ठीक है यही हमारा उद्देश से कि आप अच्छे अंक प्राप्त करो तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में सेट बी सी डी चारों को पेपर को अच्छे से कंप्लेट कर लेना आप ठीक है आपके जिले में मुना जाने कौन सा पेपर आ जाए ठीक है चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में